Welcome to Edukemy YouTube channel. I am Rohit Kumar. आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। इंटरेस्टिंग ये है कि ये ज़्यादातर कंफ्यूजन वाले प्रश्न सभी एस्पिरेंट के मन में उत्पन्न होता है। क्या उत्पन्न है? एक मैं कोट से मैं शुरुआत करता हूं। ये कोट है अल्बर्ट आइंस्टीन की। उन्होंने कहा था कि एक व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की जब उसने कभी भी कुछ ना करने की कोशिश नहीं की, यानी जब हम कुछ नया करते हैं तभी गलतियां हमसे स्वाभाविक होता रहता है। तो ये आज की जो टॉपिक है उसमें बहुत सारी गलतियां होती हैं। हम लोग नया कुछ करते हैं और उसमें बहुत सारी गलतियां होती हैं। आज का जो टॉपिक और प्रसंग ये है कि how to prepare for UPSC and a state PSC simultaneously. मतलब हम कहने का तात्पर्य यह है कि UPSC और राज्य पीएससी की तैयारी एक साथ कैसे करें। सबके मन में इच्छा होती है, कहीं ना कहीं इस बात से लगता है कि भाई सिविल सर्विसेज जो है जिसमें मात्र 0.2% और 5% के बीच में सिलेक्शन रेट होता है, ऐसी स्थिति में लोग बैकअप प्लान चाहते हैं। उनको लगता है कि आखिर मुझे एक दूसरा ऑल्टरनेटिव अगर सॉल्यूशन साथ में मिल जाए तो शायद थोड़ा सा स्ट्रेस हमें कम हो जाएगा। ऐसी स्थिति में एस्पिरेंट चाहते हैं, छात्र चाहते हैं कि UPSC के साथ साथ State PSC की भी एक साथ तैयारी किया जाए, लेकिन उनके इस तैयारी में, इन जर्नी में काफी समस्याएं उत्पन्न होती है। उन्हें इस बात का एहसास नहीं होता है कि शुरुआती कैसे किया जाए, अर्थात इस तैयारी की जो शुरुआत है UPSC और State PSC की कैसे किया जाए, क्योंकि दोनों के सिलेबस में भिन्नता देखने को मिलता है। अगर उसकी गहराई से अगर उन्होंने अध्ययन ना किया हो तो। तो आज मैं आपको इसी प्रसंग पर हम बात करने वाले हैं Edukemy सक्सेस मीट के चैनल पर। जैसा कि कहा जाता है कि जो हमारा आईएएस परीक्षा है, सिविल सर्विसेज जो है, UPSC के द्वारा आयोजित किया जाता है और इसे भारत का सबसे कठिन परीक्षा के तौर पर माना जाता है। हालांकि इसके विश्व में भी रैंकिंग की बात किया जाए तो दो किसी किसी सर्वे साइट के माध्यम से दूसरा और तीसरा रैंक भी दिया जाता है विश्व के कठिन एग्जामों में।
ये हम सभी को ये बात पता है कि भाई ये तीन चरण में परीक्षा होती है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू, है ना, इन तीन चरणों में होता। और मुझे लगता है हर साल 900 टू 1000 वैकेंसियां, रिक्तियां UPSC के द्वारा जारी किए जाते हैं। ऐसी स्थिति में 1000 वैकेंसी मैक्सिमम और 5 लाख मोर देन एस्पिरेंट्स इस एग्जाम को देते हैं, तो उसमें क्वालिफाई करना काफी कठिन होता है। तो लोग एक स्ट्रैटेजी के माध्यम से, एक समन्वय एक के माध्यम से इसे हम पढ़ने की कोशिश करते हैं कि साथ-साथ में आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य का पीएससी या बाकी किसी अन्य राज्य के भी पीएससी की भी तैयारी अगर UPSC के साथ किया जाए तो शायद एक स्ट्रेस कम जैसी महसूस होता है कि चलिए ठीक है, UPSC के हमने एग्जाम दे दिया और जैसे ही हमारा State PCS भी आएगा तो उस एग्जाम को भी हम एक साथ दे देंगे। लेकिन दोनों एक साथ तैयारी कैसे किया जाए, क्योंकि जो पीएससी परीक्षा UPSC से बहुत अलग नहीं है, इसको तैयारी किया जा सकता है। सवाल यह है कि उन तैयारी के माध्यम में जो कुछ गलतियां हैं, कुछ जो बारीकियां हैं, कुछ जो अंडरस्टैंडिंग है, उस अंडरस्टैंडिंग को समझना होगा। मैंने सबसे पहले उदाहरण के तौर पर मैं आपको मैं बताना चाहता हूं कि इन दोनों के बीच में अंतर क्या है। इस अंतर को भी हम लोग समझने की कोशिश यहां पर करेंगे। तो क्या अंतर है, इस चीजों को हम जानेंगे हम। तो देखिए कि हम सभी लोग जानते हैं कि UPSC का जो फुल फॉर्म होता है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, संघ लोक सेवा आयोग। वहीं दूसरी तरफ पीएससी जो है, जिसको हम स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन अर्थात राज्य लोक सेवा आयोग होता है। UPSC एग्जाम पूरी भारत में कंडक्ट करवाया जाता है, लेकिन वहीं पर State PSC एग्जाम जो है हर स्टेट के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है, जो कि एक लिमिटेड क्षेत्र के तौर पर हम उसे कंसीडर कर सकते हैं, है ना। वहीं पर अगर हम बात करें कि जो UPSC एग्जाम के सिलसिले की बात करें तो हम ये बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी की बात कर रहे हैं कि भाई ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और State PSC के बीच में डिफरेंट क्या है, इसकी बात करें। क्योंकि हमारा जो UPSC जो है यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, उसे आर्टिकल 315 से 323 के बीच में, चाहे वो पब्लिक सर्विस कमीशन हो, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, दोनों को संविधान के सेम अनुच्छेद में रखा गया, आर्टिकल 315 से लेकर 323 तक में।
है ना। तो आपके सारे जितने भी स्टेट पीसीएस बहुत सारे हैं, जैसे आपका राजस्थान स्टेट पीसीएस हुआ, बीपीएससी हुआ, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन हुआ, यूपी पीसीएस हुआ आपका, यूके पीसीएस हुआ, हरियाणा पीसीएस हुआ, पंजाब पीसीएस हुआ। आप जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य के आप पीसीएस एग्जाम को दे सकते हैं, है ना। चलिए हम शुरुआती करते हैं, थोड़ा सा हम इस चीजों को हम समझने की कोशिश करेंगे। आप तो क्या होता है इस चीज के बारे में हम जानेंगे सबसे पहले कि what is the difference between UPSC और पीएससी, इसके बीच के डिफरेंसेस को भी हम लोग समझेंगे। चलिए हम इस चीजों को समझते हैं विस्तार से। जैसा कि हमने ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को जाना, लेकिन सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि हमारा UPSC और पीएससी के सिलेबस में क्या अंतर है, इस चीज पर हम चर्चा करेंगे। हमारा जो UPSC और पीएससी अर्थात public service commission, state public service commission, इन दोनों के बीच में अंतर क्या है। तो सबसे पहला अंतर की हम बात करते हैं कि जो UPSC परीक्षा है तीन चरणों में होता है। तीन चरण जैसा कि हमने बताया, प्रारंभिक, मुख्य और साक्षात्कार अर्थात इंटरव्यू। उसके साथ साथ UPSC परीक्षा तीन चरणों में आयोजित किए जाते हैं, यहां पर प्रारंभिक, मुख्य और इंटरव्यू। लेकिन पीसीएस में, पीएससी में परीक्षा में दो या तीन राउंड में आयोजित किया जाता है और अधिसूची पदों पर ही आधारित होता है। कोई राज्य जो है इसे तीन राउंड में कंडक्ट करवाती है तो कोई राज्य इसे दो राउंड में ही इसकी समाप्ति कर देती है। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम बीपीएससी की बात करें या mppsc की बात करें तो वो जो UPSC के पैटर्न पर तीन राउंड में कंडक्ट करवाए जाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें कि प्रारंभिक एग्जाम की, तो जो UPSC के प्रारंभिक एग्जाम में दो प्रकार के पेपर होते हैं, जीएस फर्स्ट और सेकंड। अर्थात पेपर फर्स्ट में जनरल स्टडी होता है और पेपर सेकंड में सी सेट पूछे जाते हैं, है ना। तो कहने का तात्पर्य यह हुआ कि जो प्रारंभिक में जो समान अध्ययन के पेपर हैं जो 200 अंक के पूछे जाते हैं, वही समान अध्ययन के पेपर सेकंड वो भी 200 अंक के पूछे जाते हैं जो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। वहीं पर दो क्वालिफाइंग पेपर मेंस के अंदर में भी क्वालिफाइंग पेपर होता है जो 600 के होते हैं। तो अगर इसकी हम चर्चा किया जाए और इसके बात को समझा जाए तो देख सकते हैं। लेकिन यहां पर प्रारंभिक जो परीक्षा है, यहां पर अगर हम प्रारंभिक परीक्षा की बात करें, अगर हम स्टेट पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा की बात करें तो किसी-किसी राज्य में सिर्फ एक ही पेपर होता है। जैसे बिहार की अगर हम बात करें, बीपीएससी की बात करें, तो बीपीएससी में एक ही पेपर 150 मार्क्स के होते हैं और उसी 150 मार्क्स में दोनों टेस्ट ले लिए जाते हैं प्रीलिम्स के तौर पर, है ना। लेकिन चलिए ये सब तो बातें हैं कि भाई चलो ये दोनों बातें हैं कि भाई लोगों का अलग-अलग पैटर्न है, है ना। मतलब पीएससी परीक्षा की तुलना में पाठ्यक्रम हालांकि UPSC का ज्यादा विशाल होता है, लेकिन परीक्षा में ज्यादा भिन्नता देखने को नहीं मिलेगा। ऐसी स्थिति में हम आपस में इसकी तैयारी दोनों एक साथ कर सकते हैं। तो कैसे तैयारी कर सकते हैं, इसके प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजी को हम लोग यहां पर समझेंगे। तो पहली जो स्ट्रैटेजी है, सबसे पहला अगर हम पॉइंट की बात करें UPSC और पीएससी के अंदर में, कि हमें UPSC और पीएससी के दोनों सिलेबस को बहुत ही गहरी तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना होगा। मतलब understand to both of structure and the syllabus. हमें UPSC और पीएससी के जो सिलेबस है, उनकी संरचना जो है, उनकी जो पाठ्यक्रम है, उस पाठ्यक्रम को समझना होगा। अब पाठ्यक्रम को हमें समझने से ये बात तो पता आ जाएगी कि भाई UPSC में क्या सिलेबस है और हमारे State PSC में क्या सिलेबस है और कितने प्रतिशत सिलेबस ये दोनों कॉमन है आपस में। इस बात की भी हम चर्चा यहां पर कर सकते हैं। वहीं पर बात करेंगे कि हमें साथ-साथ में रोजमर्रा के जीवन में हमें न्यूज़पेपर रीडिंग देने की आदत होनी चाहिए, जैसे हम अखबार पढ़ने की आदत हुआ। साथ-साथ में सुनिश्चित करें कि आपने एनसीईआरटी की सारी किताबों को 6 से 12 तक आपने बेहतर तरीके से पढ़ा है या नहीं। एक चीज और भी बात है कि ज्यादातर जितने भी State PSC हैं उसमें भी ऑप्शनल पेपर होते हैं, तो कोशिश ये होनी चाहिए कि दोनों एग्जाम का, चाहे State PCS हो या फिर आपका UPSC हो, दोनों का जो ऑप्शनल जो वैकल्पिक विषय है वो वैकल्पिक विषय भी आपका समान हो। अगर दोनों का वैकल्पिक विषय अगर इक्वल होगा, समान होगा आपका, तो उस स्थिति में आपके पीएससी एग्जाम को तैयारी करना आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि आपको अलग से ऑप्शनल की तैयारी करने की आवश्यकता नहीं होगी। दूसरी सवाल यहां पर यह आता है कि आप जो हैं, आप कितना सबसे पहले जितने भी कॉमन सब्जेक्ट हैं, चाहे UPSC और पीएससी के, उन दोनों कॉमन सब्जेक्ट को आप मल्टीपल टाइप्स पहले ही उसको समाप्त कर लें। और UPSC के एग्जाम के अंतराल के बाद जब वो एग्जाम कंडक्ट होने वाला है या उससे पहले होने वाला है, तो अपने खाली वक्त में पीएससी के जो एक्स्ट्रा सिलेबस है उस एक्स्ट्रा सिलेबस को भी आप देख लें, ताकि आपकी तैयारी संपूर्णता तरीके से हो जाए। साथ साथ में आप देख सकते हैं कि भाई आपकी प्रैक्टिस योर कम्युनिकेशन, भारत के बारे में बहुत सारी किताबें, आपके संचार कौशल का अभ्यास, आपके अंदर में के आत्मविश्वास, दृढ़ निश्चय, इन सभी चीजों पर काम करने की आवश्यकता यहां पर होता है। और सबसे जो प्रमुख बात है इस एग्जाम के अंदर में कि आपको UPSC और पीएससी के दोनों प्रीवियस ईयर को अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करने की आवश्यकता होती है, क्योंकि आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चंस पेपर ही एग्जामिनर की मनोवैज्ञानिक व्यथा के बारे में आपको बताएगा। क्योंकि जो जिस किस इंटेंशन के साथ जो क्वेश्चंस की फ्रेमवर्क की जाती है, एग्जामिनर किस प्रकार के क्वेश्चन फ्रेम करता है, उनका तरीका क्या होता है, उनकी भाषा क्या होता है, उनकी लैंग्वेज क्या होता है, ये प्रैक्टिस अगर ये अंडरस्टैंडिंग आपको आ गया तो मुझे लगता है ये दोनों एग्जाम एक साथ निकालना आपके लिए काफी आसान हो जाता है। क्योंकि कभी-कभी हम लोग बहुत पढ़ते हैं, पढ़ते तो बहुत हैं, लेकिन पढ़ने के साथ-साथ हमारे अंदर में वो अंडरस्टैंडिंग नहीं हो पाता है कि जो एग्जामिनर जो क्वेश्चन फ्रेम कर रहा है क्या वो हमारे मस्तिष्क के फ्रीक्वेंसी से मैच कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। ये अपने आप में और वो प्रैक्टिस से ही वो आएगा। तो इसीलिए कहा गया कि भाई go through the previous year question paper of the UPSC और State PSC, क्योंकि भाई State PSC के क्वेश्चन और UPSC के क्वेश्चन में काफी भिन्नता देखने को मिलेगा। State PSC के क्वेश्चन ज्यादातर फैक्चुअल बेसिस पर भी होते हैं, लेकिन UPSC के क्वेश्चंस फैक्चुअल बेसिस पर नहीं होते हैं। तो अगर आप प्रीवियस ईयर के मल्टीपल टाइप क्वेश्चंस को आप मल्टीपल टाइम्स अगर आप लगाते हैं तो इससे आपके State PSC और UPSC के दोनों अंडरस्टैंडिंग एक साथ आपको क्रिएट हो जाएंगे। तो ये काफी कुछ देखने को उसमें मिलता है आपका। वहीं पर अगर हम कॉमन टॉपिक की बात करें कि जितनी ज्यादा हो सके कॉमन टॉपिक वो उसे आप कंप्लीट कर ले, है ना। फिर ये आप देख सकते हैं, आप कुछ देख सकते हैं कि भाई संघ लोक सेवा आयोग के पाठ्यक्रम जो प्रारंभिक जो तथा मुख्य परीक्षा होता है, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि भाई प्रीलिम एग्जाम्स हैं, प्रारंभिक परीक्षा, उसके बाद मेन रिटन एग्जाम्स होते हैं, उसके बाद इंटरव्यू होता है। साथ साथ में आप ये भी देख सकते हैं कि देखिए कि जो UPSC के जो प्रीलिम्स एग्जाम है, उन प्रीलिम्स एग्जाम में नंबर ऑफ क्वेश्चन 100 होगा और दूसरे जीएस के जनरल स्टडी के पेपर में 80 क्वेश्चंस होते हैं। दोनों का अंकन सेम होता है, 200 मार्क्स का, 200 मार्क्स का। दोनों ऑब्जेक्टिव हो, पेपर होते हैं, दोनों ऑफलाइन पेन पेपर मोड में किया जाता है। और दोनों के जो नेगेटिव मार्किंग है, नकारात्मक जो अंकन है, one by third of total mark allotted for that questions और one by third of total marks allotted for that question, है ना। इस बार का UPSC का पेपर 5 जून 2022 को होने वाला है, फर्स्ट सीट और सेकंड, और ये डिक्लेयर आफ्टर एग्जाम का ही इसकी कटअप का डिक्लेरेशन होता है।
साथ साथ में आप देख सकते हैं उसके मेंस एग्जाम की मुख्य परीक्षा के एग्जाम में तो पेपर फर्स्ट जो कंपलसरी इंडियन लैंग्वेज होगा, जो, जो भी आपकी जो हमारे शेड्यूल्स आठ, शेड्यूल्स आठ में जितने भी जो 22 लैंग्वेज की बात की है उनमें से एक जो कंपलसरी भाषा आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जो 3 घंटे का और 300 मार्क्स का होता है और वो क्वालिफाइंग नेचर का होता है। वहीं पर आपका पेपर बी एक इंग्लिश भाषा की होती है, वो भी आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है और 3 आवर तथा 300 मार्क्स के होते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें कि पेपर फर्स्ट जो कि एसे, जिसको निबंध कहते हैं, जिस पर कोई बंध ना हो, जिसमें आपके दो दो क्वेश्चंस करना होता है, है ना, तो वो आपको 250 मार्क्स का होता है और समय अवधि 3 घंटे की होती है। वहीं पर जिसे मेरिट रैंकिंग नेचर कहा जाता है, मेरिट रैंकिंग नेचर कौन-कौन से पेपर हैं? एसे है आपका, जनरल स्टडी है, जनरल स्टडी सेकंड है, जनरल स्टडी थर्ड हुआ, जनरल स्टडी फोर हुआ, ऑप्शनल फर्स्ट और ऑप्शनल सेकंड। तो ये जितने भी हैं आपका मेरिट रैंकिंग पे, पेपर होता है। टोटल जो पेपर है ये आप देख सकते हैं कि भाई पेपर फर्स्ट एसे 250 marks, paper second general study first 250 marks, paper third three paper three hour का 250 marks, paper fourth 250 marks, paper 5 जो है आपकी जो वो भी 250 मार्क्स, ऑप्शनल पेपर फर्स्ट 250 का। इस प्रकार से टोटल जो मेरिट रैंकिंग है आपका 1750 मार्क्स का होता है। वहीं पर इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट के 275 मार्क्स होते हैं, दोनों मिलाकर 2025 मार्क्स आपको ये टोटल मार्क्स का होता है। तो इस तरीके से UPSC का पैटर्न है। वहीं पर State PSC के जो पैटर्न में थोड़ा चेंजेस देखने को मिलेगा, क्योंकि कोई एग्जाम जीएस फर्स्ट और जीएस सेकंड तक ही सीमित रह जाती है और ऑप्शनल पर, तो कोई स्टेट जो है UPSC के पैटर्न पर ही करता है। तो अगर हम एक स्ट्रैटेजी, एक प्लान और एक बेहतर प्रॉपर के साथ अगर हम काम करेंगे तो ये दोनों एग्जाम को एक साथ क्लियर करना काफी टफ नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं कि भाई ये देखिए कि भाई खुद को इतना जिद्दी बनाओ कि मुश्किलें खुद शर्मिंदा हो जाए। तो अगर आप चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको ये सफलता मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। और भी इसी प्रकार से अगर इंफॉर्मेटिव वीडियो और मोटिवेशनल वीडियो और आपके सब्जेक्ट से संबंधित जो बहुत सारे ऐसे वीडियोस के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी आप दबाएं ताकि आने वाले जो वीडियो का नोटिफिकेशंस आपको मिल जाए। आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you very much. बाकी इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें।